नमस्कार साथियों, एक बार पुनः सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं राज्य के जिलों के बारे में और उससे संबंधित जितने भी फैक्ट होंगे वो आपको इसी वीडियो के माध्यम से बताए जाएंगे और साथ में आपको विधानसभा क्षेत्रों, ब्लॉक और तहसीलों के बारे में भी इसी वीडियो के माध्यम से आज बताया जाएगा। तो बने रहेगा अंत तक, कुछ ना कुछ ज़रूर आपको इस वीडियो से लाभ होगा। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे उत्तराखंड के जिले एवं स्थापना वर्षों में देहरादून से। तो देखिए देहरादून को मैं आपको मैप में भी आप लोग देखते रहेगा कहाँ पर को देहरादून स्थित है हमारा। तो ये उत्तराखंड का मैप आपके सम्मुख है। तो इसमें जो आपका हरा वाला क्षेत्र आपको दिख रहा है ये देहरादून वाला क्षेत्र है। तो देहरादून की अगर बात करें तो 1817 में, 1817 में इसे जिला बनाकर मेरठ मंडल के अंतर्गत सम्मिलित किया गया। अठारह सौ सत्रह, अठारह सौ सत्रह में क्या करा गया है, मेरठ मंडल के अंतर्गत इसको सम्मिलित करा गया है। 1975 से यह गढ़वाल मंडल में है। 1975, 1975 से क्या है ये गढ़वाल मंडल में आपका सम्मिलित है। अगली बात करें तो पौड़ी के बारे में। तो देखिए पौड़ी के बारे में अगर आपसे कहें तो पौड़ी के बारे में ध्यान से सुनिएगा। तो पौड़ी को मैं आपको मैप में दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो ये आपका पौड़ी गढ़वाल है, पीला वाला क्षेत्र मैंने आपको यहाँ पर शो कर रखा है, ये पीला वाला क्षेत्र है। तो पौड़ी की अगर बात करें तो 1815 से 1815 से 1840 तक ब्रिटिश गढ़वाल की राजधानी श्रीनगर रही। ध्यान से सुनिएगा, मैं कह रहा हूँ कि 1815 से 1840 तक ब्रिटिश गढ़वाल की जो राजधानी रही थी वो श्रीनगर रही थी। 1840 में राजधानी श्रीनगर से पौड़ी में आपकी स्थानांतरित करी गई है और पौड़ी को ब्रिटिश गढ़वाल का एक जिला बनाया गया है। तो आप लोग उसको ध्यान से सुनिएगा। बाद में स्वतंत्रता के बाद 1969 में इसे गढ़वाल मंडल का मुख्यालय भी बनाया गया है 1969 में। तो ये भी आप यहाँ से साथ में याद करते रहेगा। 1969 में क्या है, गढ़वाल मंडल का मुख्यालय बना है पौड़ी। अब अल्मोड़ा की बात करें तो आपको अल्मोड़ा दिखेगा, यहाँ पर मैप में दिखाने का प्रयास करूँगा। तो ये आपका अल्मोड़ा वाला क्षेत्र है। तो अल्मोड़े की स्थापना की अगर बात करें तो अठारह सौ इक्यानबे में, ठीक है, अठारह सौ इक्यानबे में हो रखी है अल्मोड़ा जिले की स्थापना। आपको याद होगा संभवतः कि बालू कल्याण चंद्र ने जब अपनी राजधानी परिवर्तित करके पंद्रह सौ तिरसठ में, पंद्रह सौ तिरसठ में राजधानी परिवर्तित करके चंपावत से अल्मोड़ा बनाई गई है। तो आपको ज़रूर से याद होना चाहिए ये तथ्य भी। अल्मोड़ा ज़िले की स्थापना हम बात कर रहे हैं यहाँ पर अठारह सौ इक्यानबे में हो रखी है जी। आगे देखिएगा नैनीताल। नैनीताल की अगर बात करें तो अठारह सौ इक्यानबे में, 1891 में, तो अठारह सौ इक्यानबे में आपका नैनीताल ज़िले का गठन हो रखा है। यहीं पर आप याद भी कर लीजिएगा कि जो हमारा कुमाऊँ मंडल है, कुमाऊं मंडल की अगर बात करें तो नैनीताल में इसका मुख्यालय है। अठारह सौ चौवन से नैनीताल में इसका क्या है, मुख्यालय है। ये भी आप साथ में यहाँ से याद करेगा। तो दो चीज़ें आपको अब याद हो जानी है, अल्मोड़ा और नैनीताल, जिसकी स्थापना कब हो गई है, अठारह सौ इक्यानबे में। अल्मोड़ा नैनीताल दो यहाँ पर जिले बना दिए गए हैं अठारह सौ इक्यानबे में। नैनीताल को आप मैप में एक बार देखने का प्रयास करेगा, ये आपका नैनीताल वाला क्षेत्र है।
आगे बात करेंगे टिहरी। तो टिहरी की स्थापना की अगर बात करें तो 1949 में इसकी स्थापना हो गई है, 1949 उन्नीस सौ उनपचास में। आपको याद होना चाहिए 1949 में एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को टिहरी रियासत का भारत में विलय कर दिया गया है 1949 में। यहाँ से प्रश्न एक पूछा जाता है कि टिहरी रियासत के अंतिम राजा कौन थे, तो आपको ये भी याद रखना पड़ेगा टिहरी रियासत के अंतिम राजा जो थे वो मानवेंद्र शाह थे। फिर आगे बात करें तो पिथौरागढ़ की बात करेंगे तो पिथौरागढ़ देखिए, इस मैप में आपको पिथौरागढ़ दिखाने का प्रयास करता हूँ। मैंने आपको टिहरी गढ़वाल भी एक बार दिखा देता हूँ। ये आपका टिहरी वाला क्षेत्र है। अब हम बात कर रहे हैं पिथौरागढ़, तो ये देखिए ये पिथौरागढ़ वाला क्षेत्र है। तो पिथौरागढ़ की स्थापना की बात करें तो 1960 में, 1960 में जो है पिथौरागढ़ जिले की जो है स्थापना हो रखी है। साथ में अगर हम बात करें उत्तरकाशी की, तो उत्तरकाशी की भी स्थापना कब हो रखी है, 1960 में। ये देखिए मैप में उत्तरकाशी सबसे उत्तर में है उत्तराखंड के उत्तरकाशी, तो ये भी आप लोग याद करिएगा, उत्तरकाशी सबसे उत्तर में है उत्तराखंड के, ठीक है। तो आसान है याद करना, उत्तर उत्तरकाशी करके याद करना। उसके अलावा चमोली ज़िले का जो गठन है, चमोली ज़िले का गठन वो भी आपका कब हो रखा है, 1960 में। तो 1960 में आपको तीन चीज़ें याद याद हो जानी है, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली। पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली, ये तीन ज़िले आपको याद यहाँ पर हो जाएंगे 1960 में, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली। इसके लिए आप एक ट्रिक याद करिएगा, C P U, C P U, ठीक है, C P U central processing unit, यानी कि सी यहाँ पर को हम चमोली की बात कर रहे हैं, पी यानी कि पिथौरागढ़ की बात कर रहे हैं, यू यानी उत्तरकाशी की बात कर रहे हैं। तो सी पी यू कब, 1960। सी पी यू कब हो रखा है, 1960 की जो है इनकी स्थापना वर्ष है, आप लोग याद करेगा। आगे बढ़ते हैं, उत्तराखंड के जिले में स्थापना वर्ष में हमारा अगला टॉपिक है हमारा हरिद्वार। तो हरिद्वार की जो स्थापना हो रखी है कब हो रखी है, 1988 में। हरिद्वार की स्थापना कब हो रखी है, 1988 में। इसमें आप देखिएगा हरिद्वार वाला ये वाला क्षेत्र है आपका हरिद्वार, तो 1988 में आपका हरिद्वार की स्थापना हुई है जी। अगला है हमारा उधम सिंह नगर। तो उधम सिंह नगर की बात करें तो उन्नीस सौ पचानबे में, उन्नीस सौ पचानबे में आपका उधम सिंह नगर को जो है स्थापना करी गई है उन्नीस सौ पचानबे में। इसमें आप देखिएगा उधम सिंह नगर, ये देखिए उधम सिंह नगर सबसे यहाँ पर दक्षिण में है उधम सिंह नगर। अगला देखिए रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर। रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर ये जो तीन जिले हैं ये उन्नीस सौ सत्तानवे बने हैं। तीन जिले जो हैं ये कब बने हैं आपके उन्नीस सौ सत्तानवे में। किसी की फेवरेट टीम हो सकती है आर सी बी, किसी की फेवरेट टीम हो सकती है आर सी बी, यानी कि आर फॉर यहाँ पर रुद्रप्रयाग, सी फॉर चंपावत और बी फॉर बागेश्वर, ठीक है। तो रुद्रप्रयाग, चंपावत, बागेश्वर इनकी स्थापना कब हो रखी है उन्नीस सौ सत्तानबे में। एक बार इसको मैप में देखने का प्रयास करेंगे। आपका रुद्रप्रयाग वाला ये क्षेत्र है, आपका चंपावत अगर बात करें तो आपका ये क्षेत्र है, और बागेश्वर की अगर बात करें तो आपका ये क्षेत्र है। तो आर सी बी की स्थापना कब होगी है उन्नीस सौ सत्तानबे में। एक बार आप यहाँ पर को अधिकतर जो ज़िले हैं हमारे क्विक रिवीजन के अंतर्गत हम कहें तो आपसे हमने कहा कि अठारह सौ सत्रह में, अठारह सौ सत्रह में हमारा देहरादून बन गया है। पौड़ी अठारह सौ चालीस आपको याद करना है। बाकी अल्मोड़ा नैनीताल आपको एक झटके में याद हो सकते हैं अठारह सौ इक्यानबे में, आपके अठारह सौ इक्यानबे में पौड़ी, अल्मोड़ा और नैनीताल, ध्यान से सुनिएगा, अल्मोड़ा और नैनीताल आपका अठारह सौ इक्यानबे में। तीन जिले आपके उन्नीस सौ साठ में बने हैं। सी पी यू मैंने अभी आपको ट्रिक बताई, सी पी यू यानी कि चमोली, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी उन्नीस सौ साठ में बने हैं। और इसके अलावा आपको एक झटके में याद हो सकते हैं रुद्रप्रयाग, चंपावत, बागेश्वर यानी कि आर सी बी, यानी कि आर सी बी कब होगी ये स्थापना आर सी बी की? उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तानबे में इनकी स्थापना हो गई है। आगे अगर फैक्टों की बात करें तो हम आपको बताते हैं कि हमारे उत्तराखंड में जो विधानसभा क्षेत्र हैं, उत्तराखंड में विधानसभा क्षेत्रों की बात करें तो उत्तराखंड में टोटल विधानसभा क्षेत्र कितने हैं हमारे? टोटल विधानसभा क्षेत्र हमारे सेवनटीन हैं। टोटल विधानसभा क्षेत्र कितने हैं? विधानसभा क्षेत्र हमारे हैं सेवनटीन। तो इन सत्रह में सबसे ज़्यादा जो विधानसभा सीट है वो आपके हरिद्वार में है। सबसे ज़्यादा कहाँ है? हरिद्वार में है। ग्यारह सीटें आपकी हरिद्वार में है, ठीक है, ये हरिद्वार की बात कर रहे हैं। और सबसे कम सीटें जो हैं आपकी तीन जगह हैं, वो फिर आपको आर सी बी याद करना है। आर सी बी यानी कि रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर, रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर आपको याद करना है। तो रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर में आपका कितने हैं? रुद्रप्रयाग, ठीक है, मैंने आपको बताया कि रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर, यहाँ पर आपको दो दो जो है सीटें हैं विधानसभा क्षेत्र की, सबसे ज़्यादा हरिद्वार में और सबसे कम है आरसीबी में, यानी कि रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर में दो दो हैं। फिर हम आगे बात करें तो अगला हमारा है राज्य में जो ब्लॉक है, तो राज्य में कुल जो ब्लॉकों की संख्या है वो है आपकी पिचानबे। कुल कितनी ब्लॉक हैं यहाँ पर को? पिचानबे ब्लॉक हैं। इनमें सबसे ज़्यादा जो ब्लॉक हैं वो आपके पौड़ी में है। सबसे ज़्यादा जो ब्लॉक हैं वो आपके कहाँ हैं? पौड़ी में है, यहाँ पंद्रह ब्लॉक हैं। सबसे कम अगर हम ब्लॉकों की बात करें तो बागेश्वर और रुद्रप्रयाग में है। बागेश्वर और रुद्रप्रयाग में है। यहाँ पर को आपके जो ब्लॉक हैं वो तीन तीन है, यहाँ पर को तीन रुद्रप्रयाग में, तीन बागेश्वर में है। तो सबसे कम यहाँ पर को है, सबसे ज़्यादा आपका पौड़ी गढ़वाल में है। पौड़ी गढ़वाल में आपको बताया कि पंद्रह ब्लॉक हैं। आगे बात करें तो अगला हमारा है तहसील। तो तहसील हमारे अभी वर्तमान में एक सौ दस है। सबसे ज़्यादा तहसील की अगर बात करें तो आपका पिथौरागढ़ में है और पिथौरागढ़ में सबसे ज़्यादा तहसील कितनी है आपकी? थर्टीन है, तेरह तहसीलें यहाँ पर को हैं। और सबसे कम आपकी हैं रुद्रप्रयाग और हरिद्वार में। सबसे कम कहाँ है? रुद्रप्रयाग और हरिद्वार में, यहाँ पर आपका चार चार है। तो देखो हमने कहा था ना दो तीन चार, दो विधानसभा क्षेत्र थे आरसीबी में, उसके अलावा तीन हमने बागेश्वर और रुद्रप्रयाग में ब्लॉक बताए थे और फिर तहसील बता दिए चार रुद्रप्रयाग और हरिद्वार में। तो ये चीज़ आप याद रखना। संभवतः इस वीडियो के माध्यम से आपको आ, कुछ चीज़ें याद हुई होंगी। आगे भी हम अपनी सीरीज़ ऐसे ही कंटिन्यू करते रहेंगे, तो आप बने रहेंगे हमारे चैनल में। बहुत बहुत धन्यवाद।